वेलकम बैक दोस्तो, ग्रेटिट टू अल अफ यू, सबसे पहले आपको धन्यवाद के 19,200,19,200 का निफ्टी ने लाइफ टाम हाई टेच कर लिया है जून के महीने में इस वीडियो के अंदर में आप जूलाई महीने के analysis सीख होगे कि किस तरीके से market का outlook बना करके हम आगे के लिए trade कर सकते हैं, अप्तान कर सकते हैं चलिए उसको screen पर थोड़ा सा समझते हैं कि last जो जून महीने के numbers थे basically तो वो आपके ये थे कि 18,400 का जो level था आप जाकर के अब जाकर के जून महीने का जो first week का वीडियो डाला था उसमें देखे होगे कि एक साफ साफ बताया था 18,400 के उपर अगर निफ्टी जाएगा तो वो एक bullish trend में होगा और हम फिर upside के लिए wait करते रहेंगे नए नए levels आने की जो कि हमें साफ साफ देखने को भी मिला कि 18,500 का level market में देखने को मिला उसके बाद में अभी हम लोग 19,000 के उपर हैं और जून महीना जा चुका है अब उसी analysis के आधार पर मैंने क्या किया हुआ है आपके लिए फिर से जुलाई महीने की numbers को represent किया हुआ है तो अब आपको जुलाई में क्या करना है वो बहुत ध्यान से दे यह मेरे analysis के recording मुझे समझ में आता है और आपका एक जो hurdle कहीं न कहीं 19,300 के आसपास में शायद बन सकता है इसके उपर में भी जाएगा तो एक blue sky zone वाला scene रहेगा तो हम लोगों को करना क्या है सीदी सी बात 18,800 के उपर जब तक nifty है तब तक bullish view continue रखना है और जैसे ही आपक के आसपास में levels break हो जाते हैं और market नीचे जाना start करता है जिसका आपको एक early trigger देखेगा 18,650 पर उसकी नीचे में हमें buy के side में preference कम से कम देने है for the month of July अच्छा यह तो हुई monthly levels की बात जो के बारवर में repeat करते आ रहा हूं 6 months से एक number हम और देख लेते हैं which is annual analysis तो आपको मै है था जिसमें मैंने clearly आपको hint दिया हुआ था और I would say clearly बोला हुआ था कि 18,490 this 45 degree angle has been passed तो इसके बाद में जो आपके numbers निकल के आएंगे वो क्या है 18,876 जो के हम market में already देख चुके हैं तो हम लोग जो हमारा cycle 1 जो annual calculation रहती है square of 144 के method की WD gun की कि वो calculation 19,349 के आसपास के level को ह आपके साथ मैं यह सबसे हटके भी आपको एक दूचीज बोलना चाहता हूं कि मेंली है क्या अभी आपको एक WD gun के जो trend reversal dates है वो भी आपको represent कर दूँगा तो समझने वाली बात यह है कि जो भी levels है वो level की तरीके से हमको use करने है the main thing is किस level के उपर में हमें buy करना है किस level के नीचे में हमें sell करना है इस चीज का हमें ideology पहले से होना चाहिए बाकी main profit आपका risk management के उपर ही होगा तो चली अब हम लोग सीधे-सीधे क्या देखते हैं WD gun की trend reversal dates जो इस July महिने में क्या रहेगा अगर उन dates पे कोई भी number आ रहा है तो हम लोग ऐसे रिप्रजेंट करेंगे मान की चलते हैं 5th of July को अगर trend reversal date है तो 4 को market अगर negative है तो उस दिन positive होगा और vice versa इस तरीके से वो हमारी trend reversal dates काम में आती है और दूसरा चीज क्या है जो notice करने वाली बात होती है it is notice in the past history की जो ये dates होती है इसी के आसपास में market का monthly high या फिर quarterly high या low लगने के chances काफी high रहते है तो आपको ध्यान रखना है कि इन dates के आसपास में एक major home market में हो सकता है जो काफी दिन के लिए sustain कर सकता है बाकी हमें अपनी expertise और experience को भी उसमें जोड़ना होता है आशा करता हूँ आपको वीडियो पोसंद आया होगा आपको मन्ध और मन्ध बेसिस पर या analysis मिल रहे है तो आपको helpful होगा और साथ के साथ में जो live commentary होती है वो मैं अपने telegram के अंदर में live market में भी आपको daily basis पे share करते रहता हूँ उसको connect करना मत भूलिएगा कई वारी क्या होता है market में कुछ नई चीजे होती है तो वो ये monthly data शायद उस point पर capture ना कर पाई जहां मेरा experience काम आता है नेक्स वीडियो में तिल देन बाबाई